नमस्कार मित्रों, Desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कक्षा 12 हिंदी के पहले पाठ भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की रचना prem madhuri का अध्ययन करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है, यानी आज के इस वीडियो लेक्चर में इस चैप्टर को मैं बहुत ही सरल और आसान शब्दों में आपको पढ़ाने वाला हूं और आज के बाद ये चैप्टर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाएगा। चलिए अपने चैप्टर पर चलते हैं। तो कहते हैं, मार्ग प्रेम को को समुझै हरिचंद यथारथ होत यथा है। लाभ कछु ना पुकारन में बदनाम ही होने की सारी कथा है। जानत है जिया मेरो भली विधि और उपाय सब बिरथा है। बावरे हैं ब्रज के सिगरे मोहिना हक पूछत कौन बिथा है। ध्यान से समझिए, इस सवैया में ब्रजबाला प्रेम मार्ग पर चलने से होने वाली निंदा और दुखों का वर्णन कर रही है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि एक नायिका अपनी सखी से कहती है कि हे सखी, मार्ग प्रेम को, मार्ग मतलब रास्ता या फिर मार्ग, प्रेम को यानी प्रेम का, जो ये प्रेम का मार्ग है इसको को इसको कोई भी समझे समझ नहीं सकता। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि नायिका अपनी सखी से कहती है कि हे सखी, प्रेम के मार्ग को कोई भी समझ नहीं सकता, या फिर आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि प्रेम मार्ग को समझना अत्यंत कठिन है। यथार्थ होत यथा है, यह तो यथार्थ, यथार्थ मतलब वास्तविकता, तो जीवन की वास्तविकता क्या है? जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है। बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं फिर भी मनचाहा परिणाम नहीं मिलता तो दुख होता है। दूसरों के लिए बहुत कुछ करते हैं लेकिन वो अपने जीवन में आपको थोड़ा सा भी स्थान नहीं देता तो भी दुख होता है। तो जीवन तो दुखों से भरा हुआ है ना, तो वही यथार्थ जीवन की यथार्थ, जिस प्रकार से जीवन का यथार्थ यानी जिस प्रकार जीवन की वास्तविकता है, अर्थात जिस प्रकार जीवन दुखों और तकलीफों से भरा हुआ है, यथा है, उसी प्रकार प्रेम का मार्ग भी दुखों और कष्टों से भरा हुआ है। तो यथार्थ होत यथा है, यानी यथार्थ वास्तविकता के जैसा ही ये प्रेम का मार्ग भी होता है। और वास्तविकता क्या है? जीवन की वास्तविकता यही है कि जीवन कष्टों और तकलीफों से भरा हुआ है। तो पहली लाइन क्लियर हो गई। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि नायिका अपनी सखी से कहती है कि प्रेम के मार्ग को समझना बहुत कठिन है और यथार्थ होत यथा है, यह मार्ग जीवन के कड़वे यथार्थ की ही तरह कठोर और कष्टकर है। लाभ कछु न पुकारन में बदनाम ही होन की सारी कथा है। अब वो कहती है अपनी सखी से, हे कि, कि हे सखी, अगर ये कथा, ये कहानी, अर्थात कौन सी कहानी, प्रेम के मार्ग पर चलने से जो मुझे कष्ट हुए हैं, जो तकलीफ मुझे हुई है, अगर ये कथा, ये बात बताती हूँ मैं किसी को, पुकारती हूँ, अर्थात मैं किसी को बताती हूँ, तो लाभ कछु ना, तो इससे मुझे कोई लाभ नहीं होगा। बदनाम ही होने की सारी कथा है। अपितु या फिर उल्टा इससे बदनामी ही होनी है, अर्थात उल्टा इससे मेरी बदनामी ही होगी। तो ये लाइन का मतलब क्या हो गया कि नायिका अपनी सखी से कहती है कि हे सखी, इस प्रेम के मार्ग पर चलने से मुझे जो कष्ट हुए हैं, उन कष्टों को किसी को बताने से मुझे कोई लाभ नहीं होगा, उल्टा इससे मेरी बदनामी ही होगी। जानत है जी, जी मतलब हृदय, जानत है जानता है, मेरो मेरा, मेरा हृदय इस बात को भली विधि, भली प्रकार जानता है, अर्थात मेरा हृदय या फिर मेरा दिल इस बात को अच्छी तरह से जानता है कि और उपाय, और मतलब कोई दूसरा उपाय मतलब उपाय, कि कोई दूसरा उपाय अर्थात प्रेम मार्ग पर जो मुझे कष्ट मिले हैं, इन कष्टों से छुटकारा पाने के लिए मैं अगर कोई और उपाय करती हूँ तो सब व्यर्था है, तो वो सभी उपाय व्यर्था हैं, व्यर्थ हैं। आप और आसान शब्दों में कह सकते हैं, जानत है जी मेरो भली विधि और उपाय सब व्यर्था है। इसको आप सीधा सीधा ऐसे कह सकते हैं कि वो जानती है, वो नायिका अपनी सखी से कहती है कि हे सखी, मुझे ये बात अच्छी तरह से पता है कि प्रेम पीड़ा से मुक्ति पाने के सभी उपाय व्यर्थ हैं। अब कहते कि बावरे हैं, बावरे मतलब पागल, पागल हैं ब्रज के सिगरे, सिगरे मतलब सभी, तो ब्रज के सभी लोग बावरे हैं, पागल हो गए हैं। वो अपनी सखी से कहती कि हे सखी, ब्रज के सभी लोग पागल हो गए हैं। मोही, जो मोही मुझसे नाहक व्यर्थ में ही पूछत पूछते रहते हैं, कौन बिथा है, बिथा मतलब कष्ट, कि मुझे कौन सी बिथा है, कि मुझे क्या कष्ट है।
वो अपनी सखी से कहती है कि हे सखी, मुझे लगता है कि ब्रज के सभी लोग पागल हो गए हैं, क्योंकि वो मुझसे व्यर्थ में ही पूछते रहते हैं कि मुझे क्या कष्ट है। इसका मतलब सीधा सीधा उसके अनुसार ये है कि प्रेम पीड़ा किसी दूसरे के सामने प्रकट नहीं की जा सकती। और जब ब्रजवासी उससे पूछते हैं कि उसे क्या कष्ट है, तो वो अपने कारण को सोचती है और उसे और दुख होता है। कारण मतलब अर्थात वो अपने प्रेमी से दूर है, ठीक है, भगवान श्री कृष्ण से गोपियां दूर है। तो जब लोग उनसे पूछते हैं ना कि उनको क्या कष्ट है, तो उनको तुरंत याद आ, याद आ जाता है कि मुझे कष्ट ये है कि मैं भगवान श्री कृष्ण से दूर हूँ, तो मुझे फिर से उनकी याद आ जाती है और मुझे फिर से पीड़ा होती है। तो ये चीज़ अब आप इतना घुमा फिरा कर नहीं बोलेंगे। गोपी के सीधे सीधे कहने का मतलब ये है कि प्रेम पीड़ा सबको बताई नहीं जा सकती, ठीक है। तो इसीलिए वो कहती है कि बावरे हैं ब्रज के सिगरे, ब्रज के सभी लोग पागल हो गए हैं जो मुझसे व्यर्थ में ही पूछते रहते हैं कि मुझे क्या कष्ट है, अर्थात मैं अपना कष्ट किसी को बता नहीं सकती। क्लियर हो गया? आगे चलेंगे। रोकहीं जो तो अमंगल होय, और प्रेम न सजो कह पिया जाइए। जो कहें जाऊ ना तो प्रभुता, जो कछु ना कहें तो स्नेह न साइए। जो हरिचंद कहें तुम्हारे बिनु जी है ना तो यहाँ क्यों पति आइए। तासो पयान समय तुम्हारे, हम का कहे आप हमें समझाइए। अब इस सवैया में नायिका के द्वारा परदेश जा रहे अपने पति से बड़ी ही बुद्धिमानी पूर्वक कहे गए कथन का वर्णन किया गया है। देखिए, कहती है कि रोकहि जो, ध्यान से समझिएगा, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि नायिका जो है उसका प्रेमी या फिर उसका पति कह सकते हैं, ठीक है, कि नायिका का पति परदेश जा रहा है और परदेश जाते समय तो जो नायिका है वो अपना दुख प्रकट करते हुए कहती है कि रोकहि जो, यदि मैं आपको रोकती हूँ तो, तो अमंगल होए, तो इससे अमंगल होगा। अमंगल मतलब आपने घर में ही सुना होगा कि माता-पिता आपसे कहते हैं कि अगर कोई कहीं जा रहा है तो पीछे से आवाज़ नहीं देनी चाहिए, उसको रोकना नहीं चाहिए, इससे टोक लगता है और टोक लगता है तो रास्ते में उस व्यक्ति के साथ कोई अनहोनी हो जाती है, ठीक है। तो वो पति उसका परदेश जा रहा है, तो नायिका बड़ी बुद्धिमानी पूर्वक अपने पति से कहती है कि यदि मैं आपको परदेश जाते समय रोकती हूँ तो अमंगल होए, तो इससे अमंगल होए। यदि मैं आपको परदेश जाते समय रोकती हूँ तो इससे टोक लगेगा, जो यात्रा के समय अमंगल का सूचक है, जिससे यात्रा में अमंगल हो सकता है। यदि मैं आपको परदेश जाते समय रोकती हूँ तो इससे टोक लगेगा और हो सकता है आपके साथ मार्ग में कोई अमंगल हो जाए।
और प्रेम नसे, और प्रेम का नाश होता है, और और प्रेम प्रेम नसे, हम दोनों के बीच जो प्रेम है उसका वो नष्ट हो जाएगा। जो कहें, जो मैं कह दूं पिय कि प्रियतम जाइए, आप चले जाइए। आप घर में हैं और आप किसी को कह दीजिए, आपके घर कोई रिश्तेदार आए और आप उनसे पूछ लीजिए कि आप अपने घर जाइए, तो जीवन में दोबारा कभी लौट कर आपके घर नहीं आएंगे वो। इससे क्या होता है, आप दोनों के बीच का प्रेम नष्ट हो जाता है। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ पर वो कह रही है कि प्रियतम उसका है, उसका पति परदेश जा रहा है, तो नायिका कहती है कि हे प्रियतम, यदि मैं आपको परदेश जाते समय रोकती हूँ तो टोक लगेगा और रास्ते में आपके साथ कुछ अमंगल हो सकता है। इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि यदि मैं आपको परदेश जाते हुए रोकती हूँ तो इससे टोक लगेगा जो अमंगल का सूचक है। टोक मतलब टोकना, ठीक है, किसी को टोकना नहीं चाहिए जाते समय। तो यदि मैं आपको परदेश जाते समय रोकती हूँ तो इससे टोक लगेगा जो अमंगल का सूचक है। और प्रेम नसे जो कहे पिए जाइए, और यदि मैं कहती हूँ कि हे प्रियतम आप परदेश चले जाइए, तो इससे हम दोनों के बीच के प्रेम का नाश हो जाएगा, अर्थात इससे हम दोनों के बीच का प्रेम नष्ट हो जाएगा। और जो कहें और जो मैं कहूँ जाहु ना कि ना जाइए, यदि मैं ये कहती हूँ कि आप ना जाइए तो प्रभुता, तो इससे आप पर मेरी प्रभुता स्थापित होती है। अगर मैं आपको कहती हूँ कि आप ना जाइए तो इससे आप पर मेरी प्रभुता स्थापित होती है, अर्थात ये आपको आदेश देने के समान होगा जो कि गलत है। पत्नी कभी अपने पति को आदेश नहीं दे सकती, तो ये गलत है ना। तो इससे तो आप पर मेरी प्रभुता स्थापित हो जाएगी, ऐसा लगेगा कि आप नौकर हैं और मैं मालकिन हूँ, तो ये भी मैं नहीं कर सकती। जो कहें जाओ ना, यदि मैं आपको कह दूं कि आप परदेश ना जाइए तो इससे आप पर मेरी प्रभुता हो जाएगी, अर्थात ये तो आपको आदेश देने के समान होगा जो कि पूरी तरह से अनुचित है या फिर जो पूरी तरह से गलत है। और जो कछु ना कहें, और अगर मैं कछु ना कहें, अगर मैं कुछ भी ना कहूँ तो स्नेह नसाइए, तो स्नेह नसाइए, तो हम दोनों के बीच जो स्नेह है वो नष्ट हो जाएगा। अगर मैं आपको कुछ ना कहूँ तो आपके प्रति, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि भारतेंदु हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि नायिका कह रही है कि यदि वो अपने पति से कुछ ना कहे तो उसका पति के प्रति स्नेह नष्ट होता है।
स्नेह मतलब स्नेह, ठीक है, कि ये आप जीवन पूरे रास्ते यही सोचते जाएंगे कि हमारी पत्नी ने तो कुछ कहा ही नहीं हमसे, हम परदेश आ रहे थे, ठीक है। एक बार रिवीजन कर लेंगे इसको। रोकहीं जो तो अमंगल होए, हे प्रियतम, यदि मैं आपको परदेश जाते समय रोकती हूँ तो इससे टोक लगेगा जो अमंगल का सूचक है। और प्रेम नसै जो कहें पिया जाइए, और यदि मैं कहती हूँ कि आप परदेश चले जाइए तो इससे आपकी और मेरे बीच जो प्रेम है वो नष्ट हो जाएगा। जो कहें जाहु न तो प्रभुता, और यदि मैं आपसे कहती हूँ कि आप परदेश मत जाइए तो यह आप पर प्रभुत्व स्थापित करने जैसा होगा, अर्थात ये आपको आदेश देने जैसा होगा जो गलत है। जो कछु न कहें तो स्नेह नसाइए, और यदि मैं कुछ नहीं कहती हूँ तो मेरा पति के प्रति स्नेह नष्ट होता है, अर्थात आपको लगेगा कि मेरी पत्नी मुझसे प्रेम ही नहीं करती। और जो हरिचंद हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि नायिका कह रही है कि जो कहें, जो मैं ये कहूँ तुम्हारे बिन, कि तुम्हारे बिना जी है ना मैं जी नहीं सकूंगी, अगर मैं ये कहूँ कि मैं तुम्हारे बिना जिंदा नहीं रहूंगी तो यहाँ क्यों पति आइए, तो यहाँ तो इस बात पर क्यों पति आइए, पति आइए मतलब विश्वास करना, तो भला आप मेरी इस बात पर क्यों विश्वास करेंगे, ऐसा तो हो नहीं सकता, ठीक है। तो हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि नायिका अपने पति से कह रही है कि यदि मैं ये कहूँ कि मैं तुम्हारे बिना जी ही नहीं सकती, मैं आपके बिना जीवित नहीं रह सकती, तो आप भला मेरी इस बात पर क्यों विश्वास करेंगे। तासो इसीलिए पयान, पयान मतलब जाते समय, समय जाते समय, विदा के समय, तुम्हारे आपके, इसीलिए आपकी विदा के समय या फिर इसीलिए उस समय जब आप जा रहे हो, हम का कहें, हम मतलब मैं का कहें, क्या कहूँ, मैं क्या कहूँ, आप ही हमें समझाइए, आप ही हमें बता दीजिए। और इसीलिए आपके जाते समय मैं क्या कहूँ, यह आप ही मुझे बता दीजिए। क्लियर हो गया। आजू लो जो ना मिले तो कहा हम तो तुम्हारे सब भांति कहावें, मेरो राहनो है कछु नाही, सब फल अपने भाग को पावे। जो हरिचंद भई सो भई, अब प्राण चले चाहे तासो सुनावे। प्यारे जू है जग की यह रीति, विदा की समय सब कंठ लगावे। अब इस सवैया में नायिका की विरह दशा का वर्णन किया गया है। ध्यान से समझिए इस चीज को। नायिका कहती है, एक तरह से कह सकते हैं कि विरह में व्याकुल नायिका अपने प्रेमी से कहती है कि आज लो जो न मिले, जो आज तक ना मिले, मैं आपसे नहीं मिल सकी, आज तक तुम हमसे नहीं मिले, तो कहा तो कोई बात नहीं।
जो आज तक तुम हमसे नहीं मिले तो कोई बात नहीं, हम तो, मैं तो तुम्हारी, तुम्हारी ही सब भांति सब प्रकार से कहावे कहलाती हूँ। मैं तो सभी प्रकार से केवल तुम्हारी ही कहलाती हूँ। आज लो जो न मिले तो कहा, आजू लो आज तक जो ना, जो आप ना मिले, नहीं मिले तो कहा तो कोई बात नहीं। विरह में व्याकुल नायिका अपने प्रेमी से अपनी भावना व्यक्त करते हुए कहती है कि जो आज तक तुम हमसे नहीं मिले तो कोई बात नहीं, हम तो तुम्हारे सब भांति कहावे, मैं तो सभी प्रकार से तुम्हारी ही कहलाती हूँ। अब मेरो उराहनो, उराहनो मतलब उलाहना, शिकायत, मेरो उलाहना मेरी शिकायत है कछु नाही, कुछ भी नहीं है, मेरी आपसे कोई शिकायत नहीं है या फिर मेरा आपको कोई उलाहना नहीं है। सबय फल, क्योंकि सबय सभी लोग फल फल पाते हैं अपने भाग को, अपने भाग का पावे मतलब पाते हैं, क्योंकि सभी लोग अपने अपने भाग के फल को पाते हैं, अर्थात क्योंकि सभी अपने भाग्य का फल पाते हैं, जिसके भाग्य में जो लिखा है उसको वो मिलता है। ठीक है, इसीलिए मेरी आपसे कोई शिकायत नहीं है। जो हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि नायिका कह रही है कि जो भई सो भई, अब तक जो हुआ सो हुआ, कोई बात नहीं है, अब प्राण चले, अब तो प्राण ही चले, चले जाना चाहते हैं, अर्थात अब तो मेरे प्राण ही मेरे शरीर को छोड़कर निकल जाना चाहते हैं, चाहे तासो, और इसीलिए सुनावे, मैं आपको सुनाते हुए कह रही हूँ, अब तो मेरे प्राण ही मेरे शरीर को छोड़कर निकल जाना चाहते हैं, इसीलिए मैं आपको सुनाते हुए कह रही हूँ कि प्यारे हे प्रियतम जू है जग की, प्यारे जू हे प्रियतम है जग की, जग की इस संसार की यह रीति, यह रीति है, यह रिवाज है, यह नियम है, विदा की समय की विदाई के समय, अंतिम विदाई के समय सब कंठ लगावे, कंठ लगावे मतलब गले लगाना, तो सभी अपने अपनों को गले लगाते हैं। ठीक है, यानी इस संसार का ये नियम है कि अंतिम विदाई के समय सभी अपनों को गले से लगाते हैं। इसका मतलब ये है कि भले ही आप जीवन भर हमसे दूर रहे, हमसे नहीं मिले, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन अब मैं जा रही हूँ तो आप आकर मुझे गले से लगा लीजिए। ठीक है, फिर से समझ लीजिए कि विरह में व्याकुल एक नायिका अपने प्रेमी से अपनी विरह व्यक्त करते हुए या फिर अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए कहती है कि आजू जो न मिले तो कहा, आज तक तुम हमसे नहीं मिले, कोई बात नहीं, हम तो तुम्हारे सब भांति कहावे, हम तो सभी प्रकार से केवल तुम्हारे ही कहलाते हैं। मेरो उराहनो है कछु नाही, मेरी आपसे कोई शिकायत नहीं है। सब फल अपने भाग को पावे, क्योंकि सभी अपने भाग्य का फल पाते हैं। जो हरिचंद भई सो भई, हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि गोपी, एक तरह से आप नायिका कहिए, हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि नायिका कह रही है जो भई सो भई, जो हुआ सो हुआ। नायिका कह रही है कि एक तरह से आप इसको ऐसे कहिए कि कवि हरिश्चंद्र कहते हैं कि नायिका कहती है कि जो होना था वो हो गया, अब उसे याद करके दुखी होने से कोई लाभ नहीं है। अब प्राण चले, अब तो मेरे प्राण ही मेरे शरीर को छोड़कर निकल जाना चाहते हैं। तासु सुनावे, और इसीलिए मैं आपको सुनाते हुए कह रही हूँ प्यारे जू की हे प्रियतम, इस संसार की यह रीति है कि अंतिम विदाई के समय, हे प्रियतम, इस संसार की ये रीति है, रीति मतलब नियम, इस संसार का ये नियम है कि अंतिम विदाई के समय सब समय सब कंठ लगावे, अंतिम विदाई के समय सभी अपनों को गले से लगाते हैं, अर्थात अब आप भी मुझे अपने गले से लगा लीजिए। व्यापक ब्रह्मा सब थल पूरन है हमहु पहचानती हैं, पै बिना नंद लाल बिहाल सदा हरिचंद ना ज्ञान ही ठानती हैं। तुम उधव यह कहियो उनसो हम और कछु नहीं जानती हैं। पिय प्यारे तिहारे निहारे बिना अखियाँ दुखिया नहीं मानती हैं। अब यहाँ पर इस सवैया में गोपियाँ उद्धव के ज्ञान मार्ग की अपेक्षा भक्ति मार्ग को अधिक महत्व देती हैं। आपको पता होगा कि ईश्वर को पाने के तीन मार्ग हैं, ज्ञान मार्ग, कर्म मार्ग और भक्ति मार्ग। यहाँ पर गोपियाँ ज्ञान मार्ग को महत्व नहीं देती बल्कि भक्ति मार्ग को अधिक महत्व देती हैं। तो व्यापक ब्रह्म सबै थल पूरन है। अब इसको छोड़िए, पहले ये समझिए, हमहु पहचानती, हमहु यानी मैं भी, हम लोग भी पहचानती हैं, ये इस बात को जानती हैं। गोपियाँ उद्धव से कह रही हैं कि हमें ये बात अच्छी तरह से पता है कि व्यापक ब्रह्म की जो ब्रह्म है, जो ईश्वर है, सब थल, वो स्थल इस संपूर्ण विश्व के सबय पूरन है। पूरन मतलब कण कण में व्यापक, व्याप्त है। गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हमें ये बात अच्छी तरह से मालूम है, हम पहचानती हैं, हमें ये बात अच्छी तरह से मालूम है कि ब्रह्म अर्थात ईश्वर संपूर्ण विश्व के कण कण में व्याप्त है। पर लेकिन बिना नंदलाल, बिना नंदलाल के, नंदलाल कौन है? भगवान श्री कृष्ण। लेकिन बिना श्री भगवान श्री कृष्ण के बिहाल सदा, वो बिहाल रहती हैं, अर्थात बिना भगवान श्री कृष्ण के उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं लगता। और सदा न ज्ञान है, बिहाल सदा यानी वो हमेशा बिहाल रहती हैं, अर्थात उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं लगता। हरिचंद, हरिचंद लिखा है यानी इसको ऐसे जोड़ेंगे कि हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि गोपियां उद्धव से कह रही हैं कि बिना नंदलाल के, बिना भगवान श्री कृष्ण के बिहाल सदा उन्हें कुछ भी अच्छा नहीं लगता। अन्ना ज्ञान ही ठानती हैं, यहाँ पे लिखा गया ज्ञान ही ठानती हैं, अर्थात वो ज्ञान मार्ग को महत्व नहीं देती हैं। ना मतलब नहीं, ज्ञान ही यानी ज्ञान मार्ग को ठानती हैं, ठान लेना, महत्व देना, वो ज्ञान मार्ग को महत्व नहीं देती हैं। कवि हरिश्चंद्र जी कहते हैं कि वो ज्ञान मार्ग को महत्व नहीं देती हैं। आप इसको ऐसे पढ़ लीजिए कि हमहु पहचानती हैं, गोपियां उद्धव से कह रही हैं कि उन्हें ये बात अच्छी तरह से पता है कि ब्रह्म अर्थात ईश्वर संपूर्ण विश्व के कण कण में व्याप्त है। पै बिना नंदलाल बिहाल सदा, लेकिन उन्हें भगवान श्री कृष्ण के बिना कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। हरिचंद और कवि हरिश्चंद्र कह रहे हैं न ज्ञान ही ठानती हैं, गोपियां ज्ञान मार्ग को महत्व नहीं देती हैं। इस बात को ध्यान से जानिए कि ब्रह्म को पाने के तीन मार्ग हैं, ज्ञान मार्ग, कर्म मार्ग एवं भक्ति मार्ग। तो भक्ति मार्ग बता रहे थे जो यहाँ पर गोपियां हैं वो भक्ति मार्ग बता रही हैं किसको? उद्धव को, ठीक है। और उद्धव कौन सा मार्ग बता रहे थे गोपियों को? ज्ञान मार्ग। तो वो ज्ञान मार्ग को ठानती ही नहीं, अर्थात उद्धव के ज्ञान मार्ग को नहीं मानती है। ये क्लियर हो गया कि हरिचंद न ज्ञान ही ठानती हैं, कवि हरिश्चंद्र कहते हैं कि वे ज्ञान मार्ग को महत्व नहीं देती हैं। तुम उद्धव, अब गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हे उद्धव, तुम, तुम यानी आप, यही कहियो, यही कहना उनसो भगवान श्री कृष्ण से, हे उद्धव तुम जाकर भगवान श्री कृष्ण से यही कहना कि हम और कछु नहीं जानते हैं, कि हम गोपियां कछु नहीं जानती हैं, उनकी भक्ति करने के अलावा उनको पाने के किसी और मार्ग के बारे में कछु नहीं जानती हैं, कुछ भी नहीं जानती हैं। अर्थात हमें तो केवल भगवान श्री कृष्ण की भक्ति करना आता है, इसके अलावा हम कुछ भी नहीं जानती हैं, ठीक है।
लास्ट वाली लाइन आपके लिए थोड़ी सी डिफिकल्ट हो सकती है, इसलिए ध्यान से समझ लीजिए कि हम हो पहचानती हैं, यानी गोपियां उद्धव से कह रही हैं कि उन्हें ये बात अच्छी तरह से मालूम है कि ब्रह्म अर्थात ईश्वर संपूर्ण विश्व के कण कण में व्याप्त हैं। पै बिना नंदलाल बिहाल सदा, लेकिन उन्हें भगवान श्री कृष्ण के बिना कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। हरिचंद, कवि हरिश्चंद्र कह रहे हैं, न ज्ञान ही ठानती हैं कि वो ज्ञान मार्ग को महत्व नहीं देती हैं। तुम उद्धव यही कहियो उनसो, वो गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हे उद्धव, आप जा करके भगवान श्री कृष्ण से कह दीजिएगा कि हम गोपियों को उनकी भक्ति करने के अलावा उन्हें पाने के किसी और मार्ग के बारे में कुछ भी नहीं पता है। अब पिय प्यारे तिहारे निहारे बिना, पिय प्यारे, पिय कौन है? भगवान श्री कृष्ण। प्यारे कौन है? भगवान श्री कृष्ण। तो प्राण प्रिय भी कह सकते हैं। वो उद्धव से कहती हैं कि प्यारे पिय अर्थात भगवान श्री कृष्ण। तो हे भगवान श्री कृष्ण, अर्थात उद्धव से वो कह रही हैं कि उद्धव भगवान श्री कृष्ण से जाकर ये कह देना कि भगवान श्री कृष्ण तिहारे आपको निहारे देखे बिना, बिना आपको देखे बिना। वो उद्धव से कहती हैं कि वो भगवान श्री कृष्ण से कह दें कि भगवान श्री कृष्ण को देखे बिना अखिया दुखिया, उनकी दुखियारी आंखें, उनकी दुखी आंखें नहीं मानती हैं, किसी भी प्रकार संतुष्ट नहीं होती हैं। अर्थात भगवान श्री कृष्ण आकर उन गोपियों को दर्शन दें, ये चीज़ वो कह रही हैं। ठीक है, अगला है यमुना छवि, जो हम किसी और वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे लाभ ले सकें। किसी नए वीडियो लेक्चर में किसी नए चैप्टर के साथ मैं आपसे फिर से मिलता हूँ।